महेश चवाट आखिर में आपके पास आया हूं महेश और मुझे आपसे हमदर्दी भी है आप अपनी पाटी भी हार गए बिल्कुल उद्धव ठाकरे की आनन दुबे की तरह और एक-एक करके अब उद्धव ठाकरे भी उदर ऐसा लग रहा है सुर नरम हो गए राज ठाकरे भी ऐसा लग रहा है उदर जा रहे है TDP भी है RLD की भी चर्चा हो रही है क्या करेंगे इंडिया कटबंदन में कौन-कौन बचा है महेश नमस्कार मानक जी सबसे पहले आपने हमदर दी जताई इसके लिए आपका शुक्रिया मानक जी देखिए चुनाव आयोग खुद वोटिंग नहीं करता नो वोटिंग तो जनता करती है इसके लिए हमें बिल्कुल चिंता नहीं है चुनाव आयोग भले कुछ भी निकाल दे लेकिन जनता महारश्टर की जनता अपने देश की जनता हमेशा अन्या के खिलाफ खड़ी रही है और इसके आगे भी खड़ी रहेगी और जनता देख रही है किस पर अन्या हो रहा है आप भी जनते किस पर अन्या हो रहा है आप शा के गर्ब में क्या छिपा है किसी को पता नहीं होता लेकिन आदर्निया प्रदान मंत्री जी ने तो बविश्य के गर्ब में घुसकर यह आकड़ा भार निकाला कि वो 370 तो शायद वो 370 सीट यह टाइम जीतने वाले हैं तो शायद वो EVM के गर्ब में घुसगे होंगे शायद उसके लिए उनको पता चल गया होगा लेकिन अगर इतने कॉन्फिडेंट है कि 370 सीटे सिर्फ BJP की आएंगे और 400 पार NDA की आएंगी तो यह सब RLD, UDOTA करे सेना इनक को क्यों चाहिए बाकी के लोग उनको इतना जिनको जिनके साथ इनकी नहीं बन रही है जिनको इतने रोज सुबह शाम गालिया एक दूसरे को दे रहे हैं और अभी मैं ये के नाच्छतों बहुत सारी बाते की गई अजे अलोग जी की तरफ से परिवारवाद की बाते की ग अगर एकनाच चिंदे जी में आएंगे तो शायद उद्धो ठकरे जी उदर जाएंगे ओ मतलब आप ये कह रहे हैं एक मियान में दो तरवारे नहीं आ सकती नहीं ये तुम्हें सरकास की के लिए कि वो नहीं जाएंगे पूरा यकीन है आपको पूरा यकीन है अरे कुछ द प्रशक नहीं बन पाए और दूसरी तेजस्वी यादव उन पर बारी हो रहे थे उनको शायद लग रहा था थोड़ी दिनों बाद उनको मुख्यमंत्री पर तेजस्वी यादव को देना होगा शायद इसके लिए हो गएंगे और एक बात मुझे केली यहां पर बहुत गम आरेलडी भी जाएगी अभी बीजेपी को ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो बोल रहे हैं उनको अपने खुद के बल पे 370 सीटे मिलने वाली है और मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ राज ठाकरे के बारे में क्योंकि आप तो महराश्टर की पार्टी है उनकी अपनी अलग स्प्एश है वो स्प्एस में ओ कुछ ओुने इधर उदर आप बेजने चाहरे हों ओके सुजाता उसके बाद आजया